कुल वैसा नहीं हुआ जैसी फैंस ने उम्मीद लगाई थी ये मैच भी भारत हारता दिख रहा है एक सो नौ दो रन दो विकेट पर हो चुके हैं एक सो दस भारत का स्कोर दो ही रन यानि की अब न्यूजीलेंड को बनाने हैं और दो रन अराम से बनेंगे ही हमाइसाथ करन और लाल से राच्पू जी बनेंगे वैसाथ में चंजेब हमाइसाथ जुड़ेंगे करन बात यह नहीं कि इंडिया भागे कि कैसे और होती है तो क्रिकेट की जितनी फैन फॉलिंग है वो एकदम से गायव हो जाती है क्रिकेट कर फॉलो करने वाले लोग नाराज जाते हैं बिल्कुल देको हमारे टीम इंडिन टीम फेवरेट है जितने के लिए जितने के लिए टीटेवरेट टीम है बड़िया बादा बैलनस है पंड कहीने कहीं पर जब आप शुरुआ अच्छी मिलते और स्पेशली जो पहल में आपकी टीम के कॉंबिनेशन में तो यह चैंजी साय तो इसमें थोड़ा मुझे लगाए थोड़ा सा भड़ा गये मुझे भड़ा जाते हो तो तो आपका यह प्रॉब्न हाल होते हैं साड़े 14 ओवर्स में ही न्यूजिलंड ने बना लिए 14 ओवर्स तीन गेंदों बें कि देखे पहला मैच बहुत इंपॉर्ट होता है जो मोमेंटम करने आइसी सी मैचेस में सबसे इंपॉर्ण है कि आप शुरुवात कैसे करते हों जब हम शुरुवात अच्छे नहीं कि 10 विकेट से हारे तो डेफिनल दबाव हमारे उपर था और आज भी देखा हम आठ विक इसे हमयरे बीजिए तो कहीं नहीं कि हमारी जो भॉलिंग एटकिंग जो बिलिंग कई दिखिक नहीं है तो हम लोग को उसके लिए करना पड़ेगा कि कौन हमारे विक के कर से दूसरी बात जीसे मैंने पहले भी कहा कि हम काफी बैटिंग ओर थे टिंकर करते हैं वर्ल्ट पहले ही आपका बैटिंग ओडर सेट होना चाहिए कि यह उपन करेगा यह तीन नंबर अनलस दरीज इन इन्जूरी देन आप चेंज कर सकते लेकिन काफी यह बैटिंग ओडर में हर मैच अगर आप चेंज करते तो कहीं न कहीं प्लेर्स के भी यह पॉसिटिवनेस होते न और नहीं है क्योंकि देखे 20 ओवर पिशली बार 40 ओवर पिशली बार मैच हुआ अभी 35 ओवर हुआ 15 ओवर में जीत गया न्यूजीलेंड 75 ओवर के इस मैच में एक भी ओवर तो ऐसा नहीं था जब इंडिया हावी रही पच्छत ओवर हो चाहे पाकिस्तान चाहे न्यूजीले जी हाँ आपने बिल्कुल सही कहा के दो मैचेज में केवल दो विकेट्स ये बहुत ही एक डिसपाइंडिन रिजल्ट है तो सिंपल अगर आपको असेस्मेंट करना है अनुलाइज करना है तो देखना चाहिए कि एक अच्छी टीम खराब खेली है या खराब पारत के लिए और दोनों बार टॉस हा रहे है दोनों बार राहूल और रोहित आउट हुए तो इससे बहुत ही मामला मुश्किल हो गया था पोलिंग एटक आड मैंने कहा कि उसमें एक बतला होना चाहिए था राहूल चहर जैसे अगर स्पिनर होते है फोड़ा सा चांस होत लेकिन ये भी है कि टॉर्नुमेंट चालो होने के पहले थोड़े जो जो विशह थे वो तो थे ही और वो भी प्ले आउट हो गया है ये इंपॉर्टन बात संजे कर रहा है कि ये टीम कमजोर है या कुछ कमजोरियां ऐसी थी जो ढ़क गई थी जो अब एक्दम से एक्सपो ने जो बैटिंगा यूररर का विशे है दो गत्रम पेडिंग और में आप देखिए आप दो मैश में बद्लाव कर दे बाटिंगा ने सबसकत में से वीराथ को है लो तो से घुनी को गो इस conference कर रहा है जो कुछ जो हआ जो कि बच्चे जो चीज़ें अब दिख रही हैं पहले भी दिख रही थी लेकिन अब दिख रहा है कि भाई एक महिंदर सिंग धोनी को लाया गया क्यों लाया गया यह समझ भी निया एक मेंटॉर नाम दिया गया एक तरह से नॉन प्लेंग कैप्टन फिर रभी चास्तरी पहले से वहां जब टीम सिलेक्ट हो गए थी हम स्रीलंका में तो आपको याद हो गाए इंडिया स्रीलंका कमाइच और तब लग रहा थी बहुत ही अच्छी टीम है क्योंकि हमारी में टीम इंगलंड मिती और जो टीवेंटी फ्लेर से स्रीलंका में बहुत अच्छा खेल थे लेकिन उसके पटी होगी वो आई पेल में बिल्कुल दिखाई दी और इस टोर्नमें में दिखाई दी विराद कोली का ओड़ा पॉम रहना आई पर भी दिखाई दिया बोलिंग का जो सेलेक्शन हुआ है अश्विन और जाडे जा जिनों जिनको हमने वाइड बॉल क्रिकेट दूर किया आपके पास है विराद कोली आपके पास है दुरूइश शर्मा एक काम्याब T20 कफ्तान फिर एक बैकिंग कोच है विक्रम राठोट फिर आपने धोनी को वहां पर लाया है तो अगर मैं सपोर्ट स्टाफ में होता तो मैं वहां से चला जाता कि फिर मेरी जरूद अख्या है कि अगर इतने लोग है उसके उपर आपने धोनी को लाया है और अगर कोई भी ऐसे उमीद करता है कि धोनी को मेंचार करके लाओ और बिल्कुल टीम आपकी उनकी तारा बन जाएगी तो वह क्रिकेट नहीं जाने दोनी के ग्रिडेंश पर सवाल नहीं है लेकिए यह हकीकत ह जाब जिया संजे नहीं और इसमें देपो ही में मैंशा मानता हूँ प्रोसेस में एक प्रोसेस होता है बिल्कुल आप दोनी को लाते पहले से तोड़ा इनिशली ड्रेसिंग रूम में बिठा के आप उसको आगे लेके जाके और अगला वलक आने वाले तो अभी इसको प्र रवी शास्त्री से होके पूरा धूरी पिछा आप जितना मीडिया फ्रोटोग्राफ देखए कोई भी लड़का आप के सामने ऑगे खड़ा रहरा है और धूनी के साथ इन्ट्रक जा रहरा है तो आपके पास जो में में कोच के पास कोई नहीं जा रहा कि याख भीकत यहां नहीं तो प्रोसेस होता है कि इतने टीम बनाने के लिए कि वर्ड कप में जाने वाले हैं हमारा प्लानिंग क्या होगा एक प्रोसेस होता है फिर वर्ल कप के पहले आप मेंटर कर गादे गी तब कहा कि अच्छा मूह है लेकिन जब तीम में काफी लोग होते है ना तो बंग कीफट व्वयर की कि सब्द अब क्या और सब्सक्राइबें थो पे यह माहिए आया हूं के आपका यह प्रोसिंश Wagam लएन प्रफ्राइब आपको कूच नहीं हुआ पजैने की सबाहिट हibenकि वसक्रों सन्य टार कर दिया अलया कोथ चला गया वहाँ तो ये सब कुस नहीं वहां पर भी बहुत कुछ हुआ, एक कोच बदला, दूसरा कोच आया है, वहां पर एक टीम गई, उसने टीम ने खेला भी नहीं, फिर भी वो आ गए, और फिर भी वो खेले जा रहे हैं। लिए पाकिस्तान का इतिहासरा है पाकिसान जब वोर्ल चैंपियन भी रही है तो उनका जो डुमेशूटिक प्रिकेट बिल्कुल लिगदम टर्मॉयल में होता है तो पाकिस्तान का जो भी सुस्सेस है न वो आपको और भी अप्रेचेट करना चाहिए क्योंकि वहां पर तो क सब सिस्टम है, इंफ्रस्ट्रक्टर है, और एक बहुत अच्छा मोटिवेशन है यंग प्लियर्स के लिए, पाकिस्तान में कुछ नहीं, सिर्फ जोश है और उनके पास टैलेंट है, लेकिन देखे, पाकिस्तान इस बार अच्छा खेला है, लेकिन उनकी भी बुरी हालत रही है, इस इस टॉर्नमेंस में, तो अभी फिलहाल पाकिस्तान बहुत अच्छा किल रही है, और इंडिया बहुत बुरी तरक्ट रही है, लेकिन कोई-कोई मसले है, जिसको के ऊपर बात करनी होगी, और जो बच्चित कोचे मैं अभी भी इंडिया कॉलिफाइ कर सकती है, अग जिसकी लोग पब्लिक तो एक तरह से बिलकूल इमोशन में बहती है, एक तरफ हो जाती है, फिर आपको भूग लगता नहीं है, फिर होता क्या रहा है, आप एक मैच साथ दिन पहले हारे, बहुत बुरी तरह हारे, एक तिहास बदल दी आपने, ये सोशल मीडिया पर चल र क्या किया रोशा मैंने क्या किया यही खिलाड़ी IPL में परफॉर्म कर रहे थे ना देखिए यह कहना बड़ासान होती इमोशन वाली बाते होती है कि जब चलते हैं तुम कहते हैं IPL का फाइदा हो रहा है यह फाइदा तो है तो बिल्कुल आज हारे है तो हम लोग क्रिटिसाइज करें मैं तरह नहीं करोंगा कि क्रिटिसाइज करना है तो आपको आपने जो वर्ल्ड कप का प्रेप्रेशन वह बहुत इंपॉर्टन आपके लिए वर्ल्ड कप अलद चीज है आप IPL भी है आपके वाथ पर वर्ल्ड कप जब आता है तभी उनको ब्रेक भी मिलना चाहिए एक प्रोसेस होता है इसे ला उसके पहले सेशन में कि IPL ठीक है सबकुछ ठीक लेंगिन IPL की परफॉर्मेंस को इंटरनाशनल लेवल की परफॉर्मन से कमपेर नहीं करना चाहिए उन लोगों को किरन ने का बहुत अच्छी टॉर्णमेंट है हमें गर्व होना चाहिए कि हमारे पास एक ऐसी टॉर्णमेंट है लेकिन अभी तक जो परफॉमस हम ने देखी और अभी तक आइपेल जो पहला टाइटल वोर्ड टीट्वेंटी भारत ने जीता तब आइपेल नहीं थी उसके अब भारत एक टीट्वेंटी टाइटल दीत नहीं पाया वोर्ड टीट्वेंटी टाइटल लेकिन ऐसा नहीं है कि आइपेल नुकसान पहुचा रहा है हमें आइपेल की तरफ कोड़ा सा अलग देखना पड़ेगा अगर इसी तरह की परफॉमस चलती रही जैसे रंजी ट् परफॉमस देखी जाएगी और उन चक्रबर्ती की आप आईपेल के परफॉमस लेके और इंटरनेस्टल के परफॉमस लेकिए उसमें काफी फर्क है उनके उपर नजर रखनी पड़ीगी तो अभी हम जब बोलते हैं कि आईपेल में इतनी शांदार उन्होंने यानि पोटेंशल देखने के लिए वो ठीक है अब अब आगे की बाद कुछ स्लिम चांस है अमरित कुछ चांस है न को ऐसा हो जाए तो ऐसा हो जाए तो इंडिया पहुंच जाएगा सभी फाइनल में वो क्या है कि मतलब अफगानिस्तान को न्यूजीलंड को हराना होगा वो तो पॉसिबल है और इंडिया को नमीबिया को बहुत एवी रंडेट से हराना होगा स्कॉटलेंड को भी हराना होगा और दूआ ये करनी होगी कि भारत कम से कम आफगानिस्तान से जीट जाएगा मार्जिन से क्योंकि जिस हिसाब से टीम इंडिया खेल रही है मुझे ल लग रहे है नमीबिया और स्कॉटलेंड को भी लाइट ली नहीं देखो टॉस बहुत इंपॉर्डन होता है कि अगर अफगानिस्तान से भी हम लोग टॉस हरे और अगर हम लोग पहले बैटिंग करें तो फिर और भी मुश्किल हो सकती है लेकिन क्रिकेट में कभी भी हम प के साथ सो पॉसिबिलिटी है बट नामुंकिन नहीं है बिल्कुल देखो आपने 92 का वल्ल कप कहला है नहीं हो पाकिस्तान कैसे पहुंचा था फाइनल में और कैसे जीता था मॉकात मॉकात है अभी अच्छा क्रिकेट खेलना पड़ेगा ऐसे ही आप ऐसे क्रिकेट खेलोग एंगलेंड वाले बहुत बहतें क्रिकेट खेल रहें तो यह जो सारे टीम खेल एक अनि कंपरेसिन मुझे लगता है इंडिया ने बहुत साधारन किया है किसकता हुँ हर ड़िपार्मेंट में ऐसे नहीं कि हमने चलो गलतिया की बैटिंग में सब डिपार्टमेंट में हमार और सबसे पहले तो जाके दुनिया का नक्षा देखिए और देखिए नमीबिया है कहां पे अफरीका में अभी तो हमें यहां तक जानना है क्योंकि अब ये दिन आ गए हैं कि नमीबिया को भी बड़े अंतर से हराना है अफगानिस्तान को भी बड़े अंतर से हराना है